और चलिए हम सीधा रुख करते हैं मेरे साथ मेरे सहयोगी पटना से इस वक्त सौरभ। और सौरभ आपको बता दें मौजूद है मंत्री विजय कुमार चौधरी के आवास के बाहर जेडीयू की बैठक होने वाली है, उससे पहले क्योंकि पांच बजे बैठक होगी। सौरभ, मैं सीधा आपके पास आ रही हूं। सवाल ये है, बैठक को लेकर जानकारी देने से पहले जरा ये बताइए, जो मनोज झा कह रहे हैं वो तो सीधा सीधा ये कह रहे हैं कि क्या नियम है, वो नियम बता रहे हैं। कल उन्होंने ये भी कहा कि सबसे पहले अविश्वास प्रस्ताव स्पीकर हटाने के लिए वो लाया जाएगा तो उस पर 122 विधायक चाहिए। तो दिक्कत कहां है? इतना भरोसा आरजेडी को किस बात का है? क्योंकि 127 अभी तक के आंकड़ों के मुताबिक सत्ता पक्ष के पास है, तो यह भरोसा किस आधार पर है?
जी बिल्कुल आशा, सबसे बड़ी बात है कि बिहार में आज जो स्थिति बनी हुई है, जो राजनीतिक स्थिति बनी है, इससे पहले वो कभी नहीं बनी थी। सबसे बड़ी बात है कि आज तमाम जो पॉलिटिकल पार्टियां हैं, एक तरफ वो डरी हुई है कि उनके विधायकों में टूट हो सकती है और दूसरी तरफ वो दूसरे दल के विधायकों पर डोरा भी डाल रही है। यानी वो चाहती है कि दूसरे दल के विधायक टूटे और मुझ में शामिल हो जाएं। और सबसे बड़ी चुनौती ये है कि अपने आप को इकट्ठा रखना, अपने आप को एकजुट रखना। सारे जो पॉलिटिकल पार्टियां हैं इस कोशिश में लगी हुई है। हमने देखा कि कल जिस तरीके से आरजेडी के तमाम विधायकों को बुलाया गया था और उसके बाद ये सभी को आदेश दिया गया कि आप अगले 48 घंटे तक यहीं रहेंगे, यानी तेजस्वी यादव का जो सरकारी आवास है वहीं पर आरजेडी के तमाम विधायक जो हैं वो मौजूद हैं। हालांकि आरजेडी की विधायकों की संख्या जो है वो 79 है, लेकिन अभी तक केवल 77 ही पहुंचे हैं, यानी दो विधायक अभी भी अनुपस्थित हैं। लेकिन आरजेडी के तरफ से ये कहा जा रहा है कि वो हमारे संपर्क में है, किसी कारणवश नहीं आए हैं, लेकिन कल वो हमारे साथ रहेंगे, हमारे समर्थन में रहेंगे। दूसरी तरफ कल जो जदयू की जो लंच पार्टी हुई थी उसमें पांच विधायक नहीं थे। अगर पांचों के बारे में अगर मैं आपको बताना चाहूंगा, एक शेखपुरा के विधायक हैं सुदर्शन, वो कल दिल्ली में थे। एक संजीव, डॉक्टर संजीव हैं जो अपने किसी रिश्तेदार की शादी में वो गोवा में है। बीमा भारती जो कि चाहती है कि खुद इस बार उनको मंत्री बनाया जाए, तो इसके इसको लेकर उनकी नाराजगी है। तो पांच विधायक नहीं पहुंचे थे। अब से कुछ ही देर के बाद विधानमंडल की बैठक होने वाली है। इसमें ऐसा माना जा रहा है कि जो पांच विधायक कल नहीं आए थे उसमें तीन विधायक आज जरूर पहुंचेंगे, ऐसा जदयू के तरफ से दावा किया जा रहा है। यानी दो जो विधायक हैं, यानी डॉक्टर संजीव और सुदर्शन, वो आज भी हो सकता है विधानमंडल की बैठक में शामिल ना हो, कारण वो बता चुके हैं अपने पार्टी के नेताओं को कि आज रात तक वो पटना पहुंचेंगे। तो निश्चित तौर तौर पर एक तरफ अगर एनडीए की बात करें, नीतीश कुमार की बात करें, तो उनका कहना कि 45 जो विधायक है वो हमारे साथ है, बीजेपी के जो विधायक हैं वो अब से कुछ ही देर के बाद गया से पटना के लिए रवाना होंगे। सभी बस में एक एक करके सवार हो रहे हैं। छह बजे आज शाम छह बजे कांग्रेस के जो विधायक हैं वो हैदराबाद से सीधा पटना एयरपोर्ट पहुंचेंगे और पटना एयरपोर्ट से सीधा तेजस्वी यादव के सरकारी आवास पर जाएंगे। यानी महागठबंधन के तमाम जो 115 विधायक हैं, या अगर ओवैसी की पार्टी को हटा दे, एक विधायक को हटा दे, तो 114 जो विधायक हैं वो आज की रात तेजस्वी यादव के सरकारी आवास पर रहेंगे।
ठीक है,
मनोज झा का कहने का ये मतलब है कि कल सबसे पहले जो राज्यपाल के अभिभाषण के बाद होगा वो होगा अविश्वास प्रस्ताव लाया जाएगा स्पीकर के खिलाफ। तो उनका ये कहना है कि उनको पता है कि कुछ विधायक एब्सेंट हो सकते हैं, इसीलिए वो संविधान की याद दिला रहे हैं। वो कह रहे हैं कि जो संविधान में है उसके अनुसार 243 संख्या है बिहार विधानसभा का।
हाँ ठीक है। स्पीकर के जरिए हो सकता है किसी खेला की तैयारी हो सौरभ, जिसका जिक्र तेजस्वी यादव भी कर रहे थे, तो वही देखना होगा, क्योंकि आज कितने उपस्थित हो रहे हैं वो मैटर नहीं करता, मैटर करेगा कि कल कितने पहुंच रहे हैं असल में।
तो।
अब आपको एक और बड़ी खबर बता दें, हैदराबाद से कांग्रेस के जो एमएलए हैं वो निकल चुके हैं, ये बड़ी जानकारी सामने आ रही है और इसको लेकर के मल्लिकार्जुन खड़गे जो है उन्होंने इसकी जानकारी दी है और साथ ही फ्लोर टेस्ट जीतने का दावा किया है। हैदराबाद से पटना पहुंचेंगे कांग्रेस के विधायक, शाम छह बजे पटना लौटेंगे कांग्रेस के विधायक। तेजस्वी के आवास पर जाएंगे सभी ये तमाम विधायक। और अभी अभी जैसा सौरभ बता रहे थे, महागठबंधन के जितने विधायक हैं वो आरजेडी तेजस्वी यादव के आवास पर कुल मिलाकर के 115, अगर एआईएमआईएम के हटा दें तो 114 वहां पर मौजूद रहेंगे, ये अभी तक की जानकारी।
पटना पहुंच रहे हैं और कल शक्ति प्रदर्शन भी हो रहा है।
हम जीत रहे हैं।
पटना पहुंच रहे हैं और कल शक्ति प्रदर्शन भी हो रहा है।
हम जीत रहे हैं।
पटना पहुंच रहे हैं और कल शक्ति प्रदर्शन भी हो रहा है।
हम जीत रहे हैं।
पटना पहुंच रहे हैं और कल शक्ति प्रदर्शन भी हो रहा है।
हम जीत रहे हैं।
लेकिन लेकिन जो स्थितियां बनी हुई है, हार मानते हैं क्या?
क्या लग रहा है फ्लोर टेस्ट कल 24 घंटे भी अब नहीं
या लड़ाई जारी रहेगा?
अरे चौबीस घंटे बचे हुए हैं ना, कल खेल होगा, कल आप देखेंगे।
बचे हैं। फ्लोर टेस्ट
लेकिन किस तरह का नंबर
एनडीए के एनडीए के विधायक एनडीए के विधायक
तो कल खेल होगा, कल आप देखिएगा, हम जीत रहे हैं। इधर मल्लिकार्जुन खड़गे ये कह रहे हैं। सौरभ, किस आधार पर ये जो बयानबाजी हो रही है अभी, ये ये वो माने कि हमेशा, क्योंकि ये तो जब तक आखिर आखिर बॉल तक जब तक समाप्त नहीं हो जाता तब तक यही रहता है राजनीतिक पार्टियों का रुख, चाहे वो चुनाव का वक्त हो या कब, ये उसी आधार पर ये लाइन है या वाकई इसके पीछे कुछ है जोड़ तोड़ की राजनीति जो काम कर सकती है?
देखिए, बहुमत का जो आंकड़ा है वो 122 है और एनडीए के, एनडीए में अगर विधायकों की संख्या को अगर आप देखेंगे तो 128 कुल संख्या है, तो निश्चित रूप से जो मार्जिन है वो बहुत ज़्यादा नहीं है। इसी मार्जिन को लेकर बार-बार कहा जा रहा है कि खेला होगा, यानी अगर विश्वास मत जब तक एनडीए की सरकार या नीतीश कुमार दोबारा हासिल नहीं कर लेते हैं तब तक बार-बार ऐसा कहा जा रहा है कि खेला होगा। और सबसे बड़ी बात है कि अगर स्पीकर जो है वो आरजेडी के खेमे से हैं तो उन्हें लगता है कि स्पीकर हमारा है, अगर वहां पर यानी एनडीए में कोई अगर दो चार विधायक भी एब्सेंट हो सकते हो जाते हैं तो खेला होना स्वाभाविक है। लेकिन खेला होगा या नहीं होगा निश्चित रूप से यह कल पता चलेगा।
हाँ,
लेकिन आज अब से कुछ ही देर के बाद जब विधानमंडल की बैठक शुरू होगी उसमें जरूर यह साफ हो जाएगा कि बहुमत जो है जिसका बार-बार दावा किया जा रहा है एनडीए के तरफ से, नीतीश कुमार के तरफ से 128 का, वो बहुमत क्या सच में नीतीश कुमार के साथ है या नहीं है, ये अब से कुछ ही देर के बाद विधानमंडल के बैठक के पहले पता चल जाएगा, क्योंकि कल जिस
मांझी कहाँ है सौरभ, जरा जल्दी से बताइए अभी स्थिति क्या है हम की, जल्दी से बताइए, अगली बड़ी खबर लेनी है। मांझी कहाँ है?
जी जी बिल्कुल, जीतन राम मांझी पटना में हैं और कल भी उन्होंने ट्वीट कर कर कहा था, मीडिया से बात करके उन्होंने कहा था कि मैं गरीब जरूर हूं लेकिन बेईमान नहीं हूं, मैं एनडीए के साथ हूं, मैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ हूं और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ ही रहूंगा।
ठीक है,
कुछ दिन पहले बड़े ही मांझी की नाराजगी साफ तौर पर मीडिया के सामने आई थी, लेकिन उसके बाद संतोष सुमन मांझी जो उनके बेटे हैं, उन्होंने जिस तरीके से अपना पदभार संभाला, यानी मंत्री का पद जो संभाला, उसके बाद यह जो कयास थी वह दूर हो गई कि जीतन राम मांझी के अंदर या उनके बेटे के अंदर कोई नाराजगी है। अगर कोई नाराजगी रहती तो निश्चित तौर पर उनके बेटे ने जो मंत्रिमंडल का शपथ लिया था और उसके बाद उन्होंने विभाग ज्वाइन किया, वो ऐसा नहीं करते। तो निश्चित रूप से मांझी की जो नाराजगी है वो दूर करने की कोशिश जरूर की गई है।
ठीक है, ठीक है,
हो सकता है लोकसभा चुनाव में जितनी सीटें उनको मिलेगी उससे बढ़ के हो सकता है एक आध सीट उनको राज्यसभा की भी दी जा सकती है, क्योंकि बीजेपी के तमाम जो नेता हैं उनसे लगातार संपर्क में हैं।
हम्म,
तो मुझे लगता है कि मांझी की नाराजगी दूर हो चुकी है। जिस तरीके से उन्होंने कल ट्वीट किया है और कहा है कि मैं गरीब जरूर हूं लेकिन बेईमान नहीं हूं, मैं जी मैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ था, हूं और रहूंगा।
ठीक है, हाँ जी, प्लस माइनस फोर का, क्योंकि ये जो खेल है ये बहुत कुछ बना बिगाड़ सकता है, इस आधार पर भी ये सोचा जा रहा था, लेकिन अभी तक स्थितियां ऐसी बनती नजर नहीं आ रही जैसा आप सौरभ से इस वक्त सुन भी रहे थे।
तो।
अब एक और बड़ी खबर आपको बता दें, पांच बजे शाम पांच बजे आज जेडीयू विधायक दल की बैठक होगी और आपको बता दें वहीं पर मेरे सहयोगी भी इस वक्त मौजूद हैं, विजय कुमार चौधरी जो हैं मंत्री जेडीयू के, उनके आवास पर यह बैठक होनी है। सीएम नीतीश कुमार बैठक में शामिल होंगे। बैठक के बाद विधायकों का डिनर भी रखा गया है। लेकिन सौरभ, जो आप बता रहे थे कुल मिलाकर के 43 आज पहुंच सकते हैं, दो नहीं है, आपने कहा कुल 45 है, उनमें से 43 पहुंचेंगे।
लेकिन इससे पहले एक खबर ये थी, पहुंचना और शामिल होना दोनों बड़ी बातें हैं। एक खबर ये थी कि नौ विधायकों में नाराजगी है, क्या वाकई वो नाराजगी थी? क्या उसे दूर कर लिया गया है? और अगर दूर किया गया है तो कैसे, क्या जरिया रहा उसका?
जी बिल्कुल आशा, सबसे बड़ी बात है कि अगर सत्ता पक्ष की बात करें, नीतीश कुमार की बात करें, तो नीतीश कुमार के 12 ऐसे विधायक थे जो अपने नेता और अपने पार्टी से नाराज थे। नाराजगी की वजह अलग-अलग थी, लेकिन अब ऐसा माना जा रहा है कि ज़्यादातर विधायक, यानी सात से ज़्यादा जो विधायक हैं, उनकी जो नाराजगी है वह दूर कर दी गई है। यानी नाराजगी की जो वजह थी वो दूर कर दी गई है। किसी को लोकसभा चुनाव लड़ना था, किसी को मंत्री का पद चाहिए था, कोई चाह रहा था कि उसके विधानसभा क्षेत्र को बदला जाए, तो अलग-अलग जो विधायक थे उनकी अलग-अलग नाराजगी की वजह थी। तो ऐसा माना जा रहा है कि सात से आठ जो विधायक थे उनकी नाराजगी दूर हो गई है, लेकिन अभी भी तीन चार ऐसे विधायक हैं जिनकी नाराजगी अभी तक दूर नहीं हुई है और इसी वजह से पांच विधायक कल एब्सेंट थे। यानी कल जो लंच पार्टी रखी गई थी उसमें पांच विधायक नहीं आए थे। हालांकि आज आप देख सकते हैं विजय चौधरी, इनके आवास पर विधानमंडल की बैठक रखी गई है। पांच बजे से यह बैठक होनी है। तमाम यहाँ पर मीडिया का जमावड़ा जो है वह लगा हुआ है। कुछ ही देर के बाद विधायकों का आने का जो सिलसिला है वह शुरू हो जाएगा।
ठीक है,
आज देखना यह।
आप नजर बना के रखिए।